तो ये हमारी khaksi ki sabji बनके तैयार है, बिल्कुल चटकदार।
Hello friends, मैं राजीव और rajeev kitchen info में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे khaksi ki sabji. तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
तो इस रेसिपी के लिए फ्रेंड्स हमने दो सौ ग्राम के आसपास ये khaksi लिया है और उसे ये देसी khaksi है, तो हम उसे हमने धो के रख लिया है और उसे कुछ इस प्रकार से हम काटेंगे। उसका डंठल को निकाल देंगे काट के और इसे बीच से चीरा लगा देंगे। आप शेप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आप चाहे तो बिल्कुल राउंड राउंड शेप भी रख सकते हैं इसका। तो हमने यहाँ पे बीच से एक चीरा लगा के उसके बाद बारीक बारीक इसे काटा है। बनाने का इसका तरीका भी अलग अलग है, आपको जैसे पसंद हो। तो हमने कुछ इस प्रकार से इसे बनाया है इस रेसिपी को। तो ये देखिए हमने इस प्रकार से पहले दो भागों में कट के कट करके उसके बाद कुछ इस प्रकार के शेप में हमने काटा है। तो आप भी इस प्रकार के शेप काटें ताकि, तो ये देखिए फाइनली हमने सारे को काट लिया है। और हमने तीन प्याज लिया है मीडियम साइज़ का और एक बड़े साइज़ का टमाटर और चार से पाँच हमने हरी मिर्च को काट के लिया है। तो अब नेक्स्ट प्रोसेस पे चलेंगे फ्रेंड्स। उसके लिए हमने एक फ्राई पैन लिया, आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं, तवे पे भी बना सकते हैं। तो कढ़ाई में हम तेल डालेंगे दो चम्मच के आसपास और तेल को हीट करके khaksi को फ्राई करेंगे। तो हम आप चाहे तो और ज़्यादा तेल डाल के भी इसे फ्राई कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे बिल्कुल कम तेलों में इसे अच्छे से इसे फ्राई करके उसके बाद हम इसे नेक्स्ट प्रोसेस से बनाएंगे। तो ये देखिए हमने इस प्रकार से डाल के इसे अच्छे से मिला दिया है और इसे कवर करके हम इसे पकाएंगे। तो ये जो है लगभग सात से आठ मिनट में ये अच्छे से पक जाता है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाएंगे इसे। तो इसी तरीके से आप इसे लगातार बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि ये हमारा जलने ना पाए। तो देखिए इसका कलर भी चेंज हो रहा है और ये इसमें जो है ये पक भी रहा है बहुत अच्छे से। तो इसी प्रकार से हम इसे चलाते रहेंगे और इसे बीच बीच में कवर कर देंगे और उसके बाद हम देख लेंगे कि ये पक गया है तो हम इसमें नमक डाल देंगे ताकि ये अच्छे से इसमें सेपरेट हो सके नमक। तो देखिए कितना बढ़िया ये हमारा इसका कलर भी आया है और ये लगभग पक भी गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे फ्रेंड्स। तो हम नेक्स्ट प्रोसेस में चलेंगे। उसी फ्राई पैन में हम थोड़ी सी तेल और डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें खड़ा जीरा थोड़ी सी डालेंगे और उसके बाद हम इसमें प्याज और हरी मिर्च जो हमने कट के रखा था तो उसे हम डालेंगे।
तो ये देखिए हमने प्याज को कुछ इस प्रकार के शेप में काटा है और उसे हम मिलाने के बाद इसे हम कवर करके फ्लेम को लो कर देंगे ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो सके। तो आप इसी तरीके से आप कवर करके इसे भी पकाएंगे। तो ये देखिए हमने कवर करके इसे अच्छे से सॉफ्ट होने के लिए छोड़ दिया है। तो इसी प्रकार से आप बीच बीच में से हल्के हाथों से चलाते रहेंगे। तो ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है फ्रेंड्स। तो अब हम यहाँ पर टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर हमने एक बड़े साइज़ का लिया था, तो उसे कुछ इस प्रकार के शेप में काट के इसे इसमें डाला है। तो ये देखिए टमाटर डालने के बाद हम इसमें नमक डालेंगे और नमक जब डाल लेंगे उसके बाद फिर इसे मिला लेंगे हम अच्छे से, ताकि जो ये और अच्छे से सॉफ्ट हो सके। और उसके बाद हम एक बार इसे कवर करके पका लेंगे ताकि टमाटर भी हमारा सॉफ्ट हो जाए और प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो फिर से हमने ये देखिए ढक्कन हटा के इसे चलाया है। तो इसका देखिए कलर भी चेंज हो गया है। और थोड़ा सा हल्के हाथों से हम इसे टमाटर को प्रेस कर देंगे ताकि ये जो अच्छे से इसमें मिल सके। तो अब बारी आती है मसाले की। मसाले में हमने आधी छोटी चम्मच हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी सब्जी मसाला। तो सारे मसालों को हमने आधी आधी चम्मच रखा है। इसमें मसाला ज़्यादा हम नहीं डालेंगे। और मसाला डालने के बाद थोड़ी सी हम पानी डालेंगे ताकि मसाला जो अच्छे से भुना सके और ये अच्छे से सेपरेट हो सके। तो मसाला पानी डालने के बाद हम फ्रेंड्स इसे अच्छे से मसाले को भुनेंगे। तो ये देखिए मसाले में कलर कितना बढ़िया आ गया है। तो अब हम इसी स्टेज पर हमने जो khaksi जो है उसे जो फ्राई किया था अब यहाँ पर डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। तो फ्रेंड्स khaksi को बहुत जगह अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो ये फाइनली हमारा पक गया है और हमने थोड़ी सी गरम मसाला यहाँ पे ऐड किया है। तो khaksi को फ्रेंड्स अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है। इसे कंटोला भी बोलते हैं, ककोड़ा भी बोलते हैं। तो अलग अलग जगहों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो ये फाइनली हमारा ये बन के तैयार है फ्रेंड्स। तो आप भी इस तरीके से अपने घर पे ज़रूर बनाएं और इस तरह की रेसिपी का आनंद उठाएं। तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।